नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kriti singh और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel law easy notes. Law को समझना हो गया है इजी। दोस्तों, यहां पर हम आपको लॉ को आसान भाषा में समझाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे भी आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है भारत का महान्यायवादी, जिसे हम इंग्लिश भाषा में Attorney general of India कहते हैं। दोस्तों, भारत का महान्यायवादी मुख्य कानूनी सलाहकार तथा भारतीय उच्चतम न्यायालय में सरकार का प्रमुख वकील होता है। भारत का महान्यायवादी देश के कानून का सर्वोच्च अधिकारी होता है, जो राष्ट्रपति को कानून से संबंधित सलाह देता है। दोस्तों, हमारे भारतीय संविधान के आर्टिकल 76 में भारत के महान्यायवादी का वर्णन किया गया है। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। जो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने की योग्यता रखता है, वही व्यक्ति भारत का महान्यायवादी नियुक्त किया जाता है। भारत का जो महान्यायवादी होता है वह केंद्र सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देता है और कानून प्रक्रिया की उन जिम्मेदारियों को निभाता है जो राष्ट्रपति द्वारा उसको दी जाती हैं। इसके अतिरिक्त संविधान और किसी अन्य कानून के अंतर्गत उनका जो काम निर्धारित किया गया है उसका भी पालन करता है। भारत का महान्यायवादी अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए देश के किसी भी न्यायालय में उपस्थित होने का अधिकार रखता है और उसे संसद की कार्यवाही में भी भाग लेने का अधिकार होता है। दोस्तों, जो संविधान के आर्टिकल 76 और 88 है वह भारत के महान्यायवादी से संबंधित है। भारत का जो महान्यायवादी होता है वह भारत सरकार के सभी कानूनी मामलों में सरकार की मदद करता है। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। महान्यायवादी के पद पर व्यक्ति को राष्ट्रपति द्वारा प्रसाद प्रयत्न सिद्धांत के अनुसार पद धारण करवाया जाता है। प्रसाद प्रयत्न सिद्धांत वह होता है जिसमें राष्ट्रपति कभी भी किसी भी व्यक्ति को बिना कारण बताए अपने पद से हटा सकता है। महान्यायवादी का जो कार्यकाल होता है वह निश्चित नहीं होता है, यह राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं। हमारे देश का संविधान महान्यायवादी को निश्चित पदावधि प्रदान नहीं करता है, यह राष्ट्रपति की मर्जी के अनुसार ही कार्य करते हैं। महान्यायवादी बनने के लिए व्यक्ति की योग्यता सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश होने लायक होनी चाहिए और वह व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए तथा 10 साल के लिए उच्च न्यायालय में वकील के रूप में कार्य करने का अनुभव भी प्राप्त होना चाहिए। दोस्तों, यह थी भारत के महान्यायवादी से संबंधित कुछ जानकारी। आई होप दोस्तों कि आपको यह जानकारी समझ में आई होगी और आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए और लॉ को आसान भाषा में समझने के लिए आप हमारे YouTube channel law easy notes को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।